नमस्ते दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बोधगया के बारे में चर्चा करेंगे. बोधगया बौध धर्म का पवित्रतम स्थल माना जाता है, जहां भगवान गौतम बुध ने अपने जीवन के महत्वपून क्षणों में बोधी पेड के नीचे प्रग्यापान बुधधत्व की प्राप्ती प्राप्त की थी. यह स्थान बिहार राज्य के गया जिले में स्थित है और यूनेस को विश्व धरोहर स्थल के तौर पर मान्यता प्राप्त कर चुका है. बोधगया के महाबोधी मंदिर का निर्मान मौर्य सामराज्य के समराट अशोक द्वारा तीन वी शताब्दी इसापूर्व में किया गया था. यह विशाल मंदिर पूरे विश्व में बोध धर्म के अनुयाईयों को आकर्शित करता है. यहाँ परियटक धार्मिक अनुभव प्राप्त कर सकते हैं और भगवान बुद्ध के प्रक्तन के शांत वातावर्ण का आनंद ले सकते हैं. बोध गया के चारों और बहुत सारे बौध संग्रहाले, मठ और धर्म शालाएं हैं, जहाँ परियटक अत्यंत महत्वपूर्ण संग्रहालियों में बौध शिलापट, रिप्लिकास, पुरातत्व और बौध साहित्य को देख सकते हैं. यहां की स्थानिय बाजारों में बौध वस्त्र, सूवनियों, मंगल कलश और धर्मिक आइटम खरीदने का अफसर भी हैं. इसके अलावा, बोध गया के पास संगम नदी के किनारे एक प्राकृतिक सौंदर्य भी है, जहां परियटक ध्यान और मन की शान्ती के लिए जा सकते हैं. यदि आप एक साधारन परियटक हैं या आपका धार्मिक आदर्ष बौध धर्म से जुड़ा हुआ है, तो बोध गया एक अनोखा और पवित्र स्थान है, जहां आप अपनी आत्मा की खोज में समाहित हो सकते हैं, और इस प्रकार अपने आसपास के मानविये और आध्यात सम्बंधों को मजबूत कर सकते हैं, बोध गया आपको धार्मिक एवं एतिहासिक रंगीनता के अनुभव का एक अद्वितिय आयोजन प्रदान करेगा, इसलिए यदि आप एक यात्री हैं या बोध धर्म और बोध गया के बारे में अधिक जानने के लिए आपको गहराई से विचार करने की इच्छा है, तो बोध गया आपके लिए अनन्यता का स्रोत हो सकता है। इसलिए जल्द से जल्द इस आदर्श स्थान को यात्रा करें और अपनी आत्मा के साथ जुड़े अनुभव का आनंद लें। अगर यह वीडियो पसंद आया, तो इस यूट्यू सकता है। झाल